15th of November को है full moon डे। जी हाँ, आप में से बहुत सारे लोग इस बार दीप दान तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन आज मैं आपको ऐसी दो चीज़ें बताने वाली हूँ जो आपको 15th of November that is full moon पर करना ही करना है। हे दा लवीज, how are you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज मैं आपको दो चीज़ें बताने आई हूँ, रिमाइंडर देने आई हूँ full moon का, क्योंकि मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग को पता है कि हम लोग full moon पर that is पुर्णिमा पर बे लीफ रिचुअल तो करते ही करते हैं, जो आपको आपके घर पर अवश्य करना है। बे लीफ को करने का समय रात 8 बजे से रात 12 बजे के बीच का है, तो इस समय अगर आप करते हैं तो इससे अच्छी बात कोई हो नहीं सकती। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि द अमाउंट ऑफ लव जो आप लोगों ने मुझे 1111 पोर्टल पे दिया है, तो मैं मजबूर हो चुकी हूँ आप लोग के साथ ये वीडियो शेयर करने के लिए। I am very thankful to everyone. करना क्या है, मैंने आप लोगों के लिए full moon स्पेल प्रिपेयर किया हुआ है। ये बहुत पावरफुल स्पेल है जो आपको घर बैठे बैठे करना है। 15th of November को आपको इसी वीडियो को स्टार्ट करना है। आगे मैंने पूरा मेडिटेशन बनाया हुआ है जहाँ पर मैं full moon स्पेल बोलने वाली हूँ, तो आपको अपनी विश को अपने मन में रखना है और इस full moon स्पेल को आपको ज़रूर करना है। आप इसे पीरियड्स में कर सकते हैं, अगर आप घर से कहीं दूर हैं, full moon रिचुअल नहीं कर सकते, आप इस मेडिटेशन को कर सकते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, इस मेडिटेशन को ज़रूर करिएगा विदाउट एनी फेल। जब आप इस मेडिटेशन को परफॉर्म करेंगे, अपने अंदर एक बहुत ड्रास्टिक एनर्जी देखोगे, नेगेटिविटी रिलीज होती हुई आपको फील होगी और साथ ही साथ जो भी आपका डिजायर है, जो भी आपकी विश है, वो आपको पूरी होती हुई मिलेगी। तो मेडिटेशन ये है, आप चाहें तो अभी भी सुन सकते हैं, लेकिन 15th of November को आपको ज़रूर करना है full moon पर। आप सभी को full moon की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Hey the Louise, how are you all? मैं आप सभी का वेलकम करती हूँ आज ये full moon मेडिटेशन पर। आज का दिन बहुत ख़ास है और इस दिन अपने अंदर की सारी नेगेटिविटी, सारी परेशानियों को ख़त्म करने का सबसे अच्छा समय माना जाता है और लाइफ में एक अच्छे नए तरफ, नई उम्मीद, नई होप या न्यू बिगनिंग की तरफ हम बढ़ते हैं। तो गाइस, हम सब लोग मिलकर आज करने वाले हैं full moon मेडिटेशन। आप सब लोग रेडी हो जाएं, एक अच्छी सी कंफर्टेबल प्लेस पर बैठ जाएं या फिर लेट जाएं। आप इस मेडिटेशन को कभी भी कर सकते हो, बट full moon पर करना ये मेडिटेशन सबसे ज़्यादा ऑस्पिशियस एंड पावरफुल माना जाता है। सभी लोग मेरे साथ इनहेल करें, एक्सहेल करें, इनहेल करें, एक्सहेल करें, इनहेल करें, एक्सहेल करें, इनहेल करें, एक्सहेल करें, इनहेल करें, एक्सहेल करें। अपनी स्पेसिफिक इच्छा, अपनी विश के बारे में सोचें जिसे आप पूरा करना चाहते हैं। उसकी पिक्चर अपने माइंड में लेकर आएँ। क्लियरली आप उस पर ध्यान करें, क्लियरली आप उस पर फोकस करें। हम सब मिलकर यूनिवर्स से प्रेयर करेंगे कि आपकी वो चीज़ ईजीली आपके पास आ जाए। लेकिन उस चीज़ तक पहुंचने के लिए हमें सारे ब्लॉकेजेस, सारे प्रॉब्लम्स ख़त्म करना है। तो आप बस अपनी इच्छा के बारे में सोचिए और मैं प्रेयर बोलूँगी। आप चाहें तो मेरे साथ बोल सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ सुन सकते हैं। Under the glorious full moon, I forgive everything, everyone, every experience, every memory of the past or present that needs forgiveness. I forgive positive, positively everyone. I also forgive myself of past mistakes. I love, I love you, universe. The universe is full of love and I am forgiven and governed by love. Dearest universe, मैं अपनी लाइफ में सबको माफ़ करना चाहती हूँ, सबको माफ़ करना चाहता हूँ। हर एक चीज़ को जिसने मुझे हर्ट करा है या हर एक चीज़ को जिसने मुझे एक नेगेटिव एक्सपीरियंस दिया है, मैं हर एक चीज़ को माफ़ करना चाहती हूँ। और अब मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता हूँ या चाहती हूँ, अपनी इच्छा पूरी करना चाहता हूँ जिसके बारे में मैं सोच रही हूँ। मैं उन सारे नेगेटिव आउटपुट्स को या नेगेटिव थॉट्स को अपने माइंड से हटाना चाहती हूँ, सारी पास्ट की मिस्टेक्स को ख़त्म करना चाहती हूँ। अब मैं अपनी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ लव डिज़ायर करती हूँ और सिर्फ और सिर्फ लव के पास रहना चाहती हूँ। अब वो आपकी विश हो सकती है, आपकी खुशियाँ हो सकती है जिसका बहुत समय से इंतज़ार कर रहे हैं। तो बस आप अपनी पिक्चर को विजुअलाइज करें एंड सी दैट कितनी जल्दी यूनिवर्स आपकी विश पूरी करेंगे। ओम श्री चंद्राय नमः। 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 ओम श्री चंद्राय नमः।
ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः। ओम श्री चंद्राय नमः।
अब आप यूनिवर्स को फुली सरेंडर कर लीजिए और अपने आप को पॉजिटिव रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा हाइड्रेटेड रहिए, नेगेटिव नहीं सोचना है क्योंकि अब हमें आगे बढ़ना है। I wish you all a very happy full moon day. अपना ख्याल रखें, खुद से बहुत प्यार करें, खुद को पॉजिटिव ज़रूर रखें। Thank you so much everyone. Radhe Radhe.